दोस्तों, ग्रह नक्षत्रों की लगातार बदलती चाल की वजह से मनुष्य के जीवन की परिस्थितियां समय के अनुसार लगातार बदलती रहती हैं। कभी व्यक्ति का जीवन खुशियों से भरा रहता है तो कभी परेशानियां आने लगती हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि व्यक्ति की राशि में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति ठीक है तो इसकी वजह से शुभ नतीजे मिलते हैं, परंतु ग्रह नक्षत्रों की चाल ठीक ना होने के कारण जीवन में बहुत सी परेशानियां उत्पन्न होने लगती हैं। मनुष्य के जीवन में उसकी राशियां बहुत ही महत्वपूर्ण बताई गई है। राशि की सहायता से व्यक्ति अपने भविष्य से जुड़ी हुई जानकारियां एकत्रित कर सकता है। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। आप में आत्मविश्वास कूट कूट कर भरा होगा, मन के भाव भी सकारात्मक बने रहेंगे। यह आपके लिए प्रसन्नता का विषय है। आपका भविष्य में अधिक विश्वास बना रहेगा। इसी कारण आप अपने वर्तमान से थोड़ी लापरवाही कर सकते हैं। इस बारे में आपको सावधानी की जरूरत है। नौकरी और पारिवारिक कामों में व्यस्त रहने के कारण आपको अपने कुछ काम स्थगित करने पड़ सकते हैं। अपने मित्रों और संबंधियों के कारण आप अपने आप को मजबूत स्थिति में पाएंगे। भाइयों से मेलजोल बढ़ाने के लिए दिन बहुत ही अच्छा है। किसी भी कार्य में अधिक थकान होने से पहले ही उस कार्य को छोड़ दे। पैसों से संबंधित कुछ अच्छे अवसर आपको मिल सकते हैं। आपका मूड अधिक धन खर्च करने का हो सकता है। इस पर आपको भी नियंत्रण बनाए रखना होगा। अपने बनाए हुए बजट पर आपको फिर से विचार करना होगा। आप अपने मन की सुनेंगे और कार्य करेंगे। किसी की टोका-टोकी आपको पसंद बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और गणेश जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय गणेश जी लिखना ना भूले। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इन चार दिनों में आपका सामान्य राशिफल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में। आपको अपने किए गए अच्छे कामों का सम्मान या इनाम भी मिल सकता है। अपने जीवन साथी के कारण आपको कोई लाभ हो सकता है। दिन आपके लिए अच्छा होगा। रोजमर्रा के कार्यों में किसी भी प्रकार की कठिनाइयां नहीं आएगी। आप में अधिक जोश भरा होगा, लेकिन जोश में आकर कोई भी फैसला ना करे। पैसों के मामले में हर फैसला बेहद सावधानी के साथ करे। इस मामले में कोई आप पर दबाव बनाने का प्रयास कर सकता है। हर फैसला अपने विवेक के आधार पर करे। सभी प्रकार के विकल्पों पर विचार करना आपके लिए लाभप्रद हो सकता है। किसी जरूरी मामले पर अपने परिवार के लोगों और मित्रों से सलाह अवश्य लें। उन लोगों की सलाह आपको अच्छा निर्णय लेने में मदद करेगी। आप अपने आप को शांत रखें। दोस्तों, ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में अगर बात करें तो जो डर पिछले कुछ समय से आपके मन में बना हुआ है उससे मुक्ति पाने के लिए आप प्रयास करें। इसमें आपको सफलता मिलेगी। यह समय पुराने मामलों को भूलकर आगे बढ़ने का है। आने वाले दो चार दिन आपके लिए काफी भावुक होंगे।
अपने मन में जितने अधिक सकारात्मक विचार रखेंगे उतने ही आप लाभ में रहेंगे। आप प्रसन्न रहेंगे और दूसरों को भी प्रसन्न रखने का प्रयास करेंगे। आपके यही प्रयास आपका कोई बड़ा लाभ करवा सकते हैं। धन संबंधी कोई मामला आपको हल करना पड़ सकता है। घर परिवार से संबंधित कुछ समस्याओं का भी समाधान खोजना होगा। अपना कुछ समय अपने परिवार के साथ अवश्य बिताएं और उनकी हर जरूरत को पूरा करने का प्रयास करें। दोस्तों, धन राशिफल की अगर बात करें तो हर काम पूरी निष्ठा से करें और हर बात का ध्यान रखें। लोगों का सम्मान करें और अहंकार से दूर रहे। फर्जीपन या घमंड से किसी भी काम में सफलता नहीं मिलती। आपको अपनी निर्धारित सीमाओं का ज्ञान है और आप यह भी जानते हैं कि उनका विस्तार किया जा सकता है। आपके भ्रमित होने की संभावना है, इसलिए कोई महत्वपूर्ण निर्णय ना ले। अगर हो सके तो अपने रोजाना के कामों से छुट्टी ले। अपने लक्ष्यों को सेट करें और उन्हें सामान्य रूप से पूरा करने का प्रयास करें। दोस्तों, करियर राशिफल की अगर बात करें तो आप एक कलाकार या हस्तशिल्पी हैं तो दिन आपके लिए बहुत ही अच्छे हैं। आप पाएंगे कि आपकी कलात्मकता अपनी चरम सीमा पर है, इसलिए आप बहुत बढ़िया विचारों को जन्म देंगे। अगर आप किसी संस्थान में काम करते हैं तो आपके उच्च अधिकारी किसी प्रोजेक्ट के लिए आपकी सराहना करेंगे। इसके लिए आपको बोनस या फिर प्रमोशन भी मिल सकता है। दोस्तों, लव राशिफल की अगर बात करें तो आपके दोस्त और प्रियतम वो संपत्ति है जो आपकी सफलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। प्यार में पहल कोई भी करे, बस इसका अंत सुखद होना चाहिए। अपनी भावनाओं को समझे और आत्मविश्लेषण करें। आप अब अपने लक्ष्यों के बारे में विस्तार से सोचेंगे और उन तक पहुंचने की योजनाएं भी बनाएंगे। लोगों की बातों को सुनने की वजह अपने दिल की सुने। दोस्तों, आखिर में स्वास्थ्य राशिफल की अगर बात करें तो ज्यादा कोलेस्ट्रॉल और स्नैक्स वाले खाने से दूर रहे। ताजा फल खाएं क्योंकि आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना होगा। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं, सोए हुए भाग्य को चमकाना है तो बस आजमा ले ये उपाय, बनने लग जाएंगे आपके हर काम। दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जिससे आपका भाग्य जाग जाएगा और आपको हर कार्य में सफलता मिलने लग जाएगी। जिस कार्य को भी आप शुरू करेंगे उसमें आप विजय ही पाएंगे। ज्योतिष शास्त्र में बताए गए ये उपाय बेहद ही सरल है, तो चलिए जानते हैं। पहला है, रोज देखें अपनी हथेली। रोज सुबह उठकर सबसे पहले अपनी हथेली को देखें। जो लोग रोजाना अपनी हथेली पर बनी रेखाओं को देखते हैं उन लोगों का भाग्य उदय हो जाता है। हर कार्य में उन्हें सफलता मिलती है। साथ में ही धन की कमी भी कभी महसूस नहीं होती।
दरअसल हथेली के अग्र भाग में माँ लक्ष्मी, मध्य भाग में माँ सरस्वती व मूल भाग में भगवान विष्णु का स्थान होता है। इसलिए रोज अपनी हथेली को देखने से भगवान की कृपा आप पर बन जाती है। माँ लक्ष्मी आपको धन की कमी नहीं होने देती। माँ सरस्वती आपकी कला को और निखारती है। इसी प्रकार से भगवान विष्णु हर कामना को पूर्ण कर देते हैं। आप बस सुबह उठकर अपने दोनों हाथों को एक साथ जोड़कर रेखाओं को देखें। उसके बाद अपने हाथों से अपनी आंखों को स्पर्श कर ले। अगला है, करे ताजा फूल अर्पित। शास्त्रों के अनुसार अगर भगवान को रोज ताजा और सुंदर फूल अर्पित किए जाते हैं तो वे प्रसन्न हो जाते हैं। आपकी जो कामना होती है उसे पूरा कर देते हैं। इसलिए आप रोज सुबह नहाने के बाद पूजा करें और भगवान को ताजे और सुंदर फूलों की माला अर्पित करें। लगातार ये उपाय करने से आपका भाग्य खुल जाता है। अगला है, मछलियों को डाले दाना। हर बुधवार के दिन किसी तालाब या नदी में जाकर मछलियों को दाना डाले। ऐसा करने से हर कामना पूर्ण हो जाती है। इसलिए आप चाहे तो इस उपाय को भी आजमा कर देख सकते हैं। अगला है, करे दान। शास्त्रों में दान करना सबसे बड़ा पुण्य का काम बताया गया है। माना जाता है कि जो लोग गरीब लोगों को दान करते हैं वह गरीब लोगों की सहायता करते हैं, उनके ग्रह उनके अनुकूल ही फल देते हैं। आप अमावस्या, पूर्णिमा व किसी त्योहार के दिन गरीब लोगों को चीजें दान करें। आप दान में दाल, चावल, आटा, कुछ ऐसे ही चीजें जो कि दान कर सकते हैं। बस इस बात का ध्यान रखें कि आप इन चीजों का दान मन से करें, क्योंकि मन से किया गया दान ही सफल होता है। और आखिरी है, गाय की करे सेवा। रोज गाय की सेवा किया करे। गाय की सेवा करने से देवी देवताओं का आशीर्वाद मिल जाता है और रुके हुए कार्य पूरे होने लग जाते हैं। आप रोज गाय को घास या फिर गुड़ वाली रोटी खिलाया करें। इस उपाय को करने से रोटा हुआ भाग्य भी खुल जाता है। तो दोस्तों, यह थे कुछ उपाय जिससे आपका भाग्य जो कि चमकने लग जाएगा। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।